एक बार सच और झूठ ने नदी में स्नान करने पहुंचे। दोनों ने अपने अपने कपड़े उतार कर नदी के तट पर रख दिए और झटपट नदी में कूद पड़े। सबसे पहले झूठ नहाकर नदी से बाहर आया और सच के कपड़े पहनकर चला गया। सच अभी भी नहा रहा था। जब वो स्नान करके बाहर निकला तो उसके कपड़े गायब थे। वहाँ तो झूठ के कपड़े पड़े थे, भला सच उसके कपड़े कैसे पहनता। कहते हैं कि सच तब से नग्न है और झूठ सच के कपड़े पहनकर सच के रूप में प्रतिष्ठित है। किसी ने पूछा दर्द क्या होता है? जवाब मिला, दर्द वो है जो सिर्फ बर्दाश्त किया जा सकता है, ना किसी से बताया जा सकता है, ना किसी को सुनाया जा सकता है, सिर्फ बर्दाश्त किया जा सकता है। किसी ने एक बुजुर्ग से पूछा, आज के समय में सच्ची इज्जत किसकी होती है? बुजुर्ग ने जवाब दिया, इज्जत किसी इंसान की नहीं होती, ज़रूरत की होती है। ज़रूरत खत्म तो इज्जत खत्म। गुरूर में इंसान को इंसान नहीं दिखता, जैसे छत पर चढ़ जाओ तो अपना ही मकान नहीं दिखता। मनुष्य की चाल धन से भी बदलती है और धर्म से भी बदलती है। जब धन संपन्न होता है तो अकड़ कर चलता है और जब धर्म संपन्न होता है तो विनम्र होकर चलता है। अच्छा बनना है तो अपने माँ बाप और ईश्वर की नज़रों में अच्छा बनो। दुनिया वालों का क्या, वो तो आपकी तरक्की देखकर जलेंगे भी और नाकामी पर हंसेंगे भी। घर के अंदर जी भर के रो लीजिए, पर दरवाज़ा हंसकर ही खोलिए, क्योंकि लोगों को जब पता चलेगा कि तुम अंदर से टूट चुके हो तो वो तुम्हें लूट लेंगे। सुख दुख निभाना तो कोई फूलों से सीखे, बारात हो या जनाजा साथ जरूर देंगे। तजुर्बा कहता है कि वक्त बुरा हो तो सब आजमाने लगते हैं, बड़ों को भी छोटे आंख दिखाने लगते हैं। कभी जाकर देखो नए नए अमीरों के घर, एक एक छोटी चीज़ की कीमत बताने लगते हैं। सांसें किसी की इंतजार नहीं करती, चलती है या चल देती है। चिंता इतना ही कीजिए कि काम हो जाए, पर इतनी नहीं कि ज़िंदगी तमाम हो जाए। दिल सच्चा, कर्म अच्छा, बाकी सब भगवान की इच्छा।